न्यू सेंटर्स ऑफ पावर पार्ट नंबर फॉर फाइनली यार अब वो समय आ गया है जो हम इस चैप्टर का लास्ट पार्ट करेंगे इसमें बहुत सारे नए टॉपिक भी देखने वाले और बॉक्स भी कवर करेंगे हमारा इंडिया हो गया रशीया हो गया इसराइल हो ग तो अगर हम 21st century की इंडिया की बात करते हैं तो यह पूरे वेल्ड में बहुत-बड़ा गलोबल पावर बनकर सामने आया है फ़्ज़ा रहे है कि 21st century की पावर्ड ने कहां का एक्सपेरियंस करी है फिए तो सिम्पल यह है कि ऐसा कोई एक एरिया नहीं है इंडिया ने इंडिया का राइज हो इंडिया की पावर हो वह तरफ हमें देखने को मिल जाती है दुनिया भी इसे बहुत हद तक चौकती भी है इंडिया काम ही हर स्पेर में बहुत अच्छे से किया आगर हम अपने एकनॉमिक कुल्चुरल स्ट्रेजिक पोजीशन की बात करते हैं हमारे हुआ की एक बहुत स्ट्रॉंग हमें देखने को मिल जाती है इंडिया के जो इंडिया की जो फॉप्रिटिव रोल से ज़्यादा करते घारता है हमारा एक बहुत झूज मार्केट हमें देखने को मिलता है सती साथ साथ बाई हमारा जो बहुत हमец Авमारा कुल्चर हमें देखने को मिलता है 400 million Indian people के बाकी बाइध इंडिया का बना देता थे वह प्रस्पेक्टिफ से देखते हैं इंडिया की जो मिलिटरी है वो एकदम सेल्फ सफीचेंट है उसको किसी की जरूरत नहीं है साथ हमारे पास न्यूक्लियर टेकनलोजी पूरी हमें एक न्यूक्लियर पावर है यह आप सबको पता हमने पहले देखा है अपने आप में बहुत पावरफुल देश बना दिया है और बिल्कुल हम एक इमर्ज करते जा रहे हैं बहुत बड़े रूप में और एक बहुत ग्लोबल लेवल पर अब हम आ चुके हैं पूरा हमारा इंडिया का आता है PDF में सिर्फ इतना ही दिया था तो हमें बोट के लिए सिर्फ इतना ही पढ आया हूँ तो अगर रशिया के हम बात करते हैं तो सोवियट उनियों के डिसिंटिग्रेशन के बाद यह सबसे लार्जेस्ट पार्ट हमारा बचता है और जब हमारा सोवियट उनियों का डिसॉल्यूशन हुआ लेट 1980s और अर्ली 1990s में उसके रशिया इसका बहुत स्ट्र इसको बहुत करती है एक पावर्फुल कंट्री बनने में पूरे ग्लोबल वर्ड में इनके चक्कर में बहुत बात करते हैं तो हम सबको पता है कि रसिया एक नुक्लियर स्टेट है और इसके पास बहुत सारे सोफेस्टीकेटड वैपन है मतला आप बोल सकते हैं एकदम जाता है तो इसके लिए बहुत स्ट्रॉंग चीज हो जाता है तो इन सब फेक्टर की वज़े से हमें रशी अभी बिल्कुल इमर्जिंग पावर के रूप में देख रहा है इसके बाद हमारा अगला टॉपिक आता है इस्राइल वर्ड मैप की बात करते तो एक दम पॉइं दिल में लाय करता है और वहां की पॉलिटिक्स इतनी कुछ खास नहीं है अभी आपने देखा हो गया इस्राइल के वैसे भी बहुत सारे अभी कॉन्फिक्ट चल रहे थे हमने देखा था हमास इस्राइल की लड़ा यूथी पैलेश्टीन इस्राइल कॉन्फिक्ट हमने दे इस्राइल को बहुत आगे बढ़ाती है उसके बाद भी बिल्कुल लड़ता है हार नहीं मानता और यही प्रिंसपल एक ऐसा है जो हमारा इस्राइल जो के जीवेस जायोनिस निशन है इसको आगे बढ़ने मदद करता है इस्राइल की बहुत इंपोटेंची समय सामने आती है वहाँ पर भी हमें इस्राइल का बहुत बड़ा रोल देखने को मिल जाता है इसी के साथ है हमारे नए टॉपिक खतम होते हुआ हम बॉक्स करेंगे सबसले हम जैपैंग करेंगे इसका हम साउथ कोरिया करने बादे तो बाइक कुछ ऐसी जैपैनीज बहुत फेमस ब्रेंड से इनका नाम तो आपने सुना ही होगा सोनी पैनसोनिक कैनन सुजूकी हॉंडा टोयोटा मासदा यह ऐसे नाम जो सब ने सुने है और इंको रेप्यूटेशन यहीं यार की बहुत हाई टेकनोलोजी के प्रोड़क् होने के बाद इसका जो प्रोग्रेस है वह बहुत तेजी से आगे बढ़ा है यह कि बहुत अच्छी चीज़ा में जैपैंग के बारे में देखने की मिलती है अगर हम जैपैंग की बात करते हैं तो यह OECD इसका फुल फॉर्म होता है एक फॉरम है पॉलिटिकल फॉरम है तो अगर हम उसकी बात करते हैं तो एशिया का एक लौता यह मेंबर है एशिया ने एक लौता जैपैंग का सामना करना पड़ा था आप सबको पता है यूसे ने जैपैंग की को दो सिटी किरोशिम और नागा साकी में बाम गिरा दिये एक अकेला है जिसको इसका सामना करना पड़ा था बहुत सदा डिस्ट्रक्शन यहां पर हुआ था लेकिन उसके बाद भी यह बहुत ओवरकम करके आगे बढ़ा है अगर हम यूएंग की बात करते तो सेकेंड लार्जस कॉंट्रिब्यूटर है उसके रेगुलर बजट में ओवरॉल बात करते तो 10% बजट कॉंट्रिब्यूशन जैपैंग का रहता यूएंग इसके में बहुत खासियत देखने को मिलती है उसके जैपैंग का यूएस के साथ 1951 से एक सेक्वारिटी अलाइन्स भी चलता है लोग सेक्वारिटी का पूरा अलाइन्स बनाये हुए है फिर इसके बाद है अगर हम अर्टिकल 9 की बात करते हैं जैपैंग के कॉंस्ट्रिक्शन की तो साफ साफ दिया हुआ है कि जैपैंग के जितने भी लोग है वो वार को हमेशा के लिए त्यागते हैं उनका कहना है कि इंटरनेशनल डिस्प्यूट के लिए धंकी देना आगे बढ़ रहा है यह चीज़ हमें देखने को मिलती है उसके अगर हम जैपैंग के मिलिटरी एक्सपेंटिचर की बात करते हैं तो उसके बाद वी वर्ल्ड पर पूरे सेवेंट लार्जिस नंबर पर यह आ जाता है तो इतना ही पूरा हमारा जैपैंग के बारे में आता पर नाम दिया गया है जो की रफली हमारे साउथ को और नौथ को पर से निकलता है उनकी जो डिमार्केशन लाइन है वहां से इतना हमें जानना बहुत जरूरी हाला कि 38 पर ला को बोड में नहीं आने वाला है मैंने सिर्फ एक्स्टा नॉलिज के लिए आपको बता दिया त तो जो साउथ कोरिया है उसको रीपब्लिक ऑफ कोरिया भी बोला जाता है और एक हमारा नौर्थ कोरिया है जिसको डेमोक्राटिक पीपल्स रीपब्लिक ऑफ कोरिया भी बोला जाता है तो इसका में प्रॉब्लम यह हुआ है कि 1950 से 1953 में हमारी कोरियन वार चली हमने अरीना उन्हों ने UN को जॉइंग किया उसके ये मेंबर बन गए तो एक हमें थोड़ी अच्छी देखने को मिली थी उसके बाद अगर हम साउथ को रिया की बात करते हैं तो एक बहुत बड़ा पावर बनकर हमारे सामने आया है एशिया रीजन में अगर हम 1960s से लेके 1980s के बीच की बात करते हैं फिर बहुत जदा में डेवलप्मेंट देखने को मिल रहा था इसकी एकनोमिक पावर बहुत तेजी से ग्रो कर रही थी और इसी को टर्म किया गया था मिरेकल ऑन दा हैं रिवर यह फोटो में आपको हैं रिवर का आसपास का इसका देखने को मिल रहा था यार फिर 1996 में OECD हमने भी पढ़ा था ओर्गनाइजेशन फॉर एकनोमिक कॉर्पोरेशन एंड डवलप्मेंट उसका यह पार्ट बहुंग गया उसका हम 2017 की बात करते हैं तो इसकी जो एकनोमी है वह पूरे वर्ड में 11 नंबर पर आती है और है इसकी रैंक पूरी 18 आती है आप मुझे इंडिया की रैंक बताइए देखकर आपको भी शॉक लग जाएगा फुला सा 18 नंबर पर हमारा साउथ कोरी आपको देखने को मिलता और आप मुझे कॉमेंट ने बताइए कि इंडिया की रैंक अगर नीचे है इसका रीजन क्या है यह मैं आपसे जानना चाहता हूं आपको इसकी रैंक मिल पाई तो यह है कि सक्सेस्फुल रेंड रिफर्म हमें देखने को मिलता है यहां पर एक्स्टेंसिव उमन रिसोर्स डेवलपमेंट हुआ साथ-साथ यहां पर रैपिड एकुटेबल एकोनॉमिक ग्रोथ भी हमे हमें देखने को मिलता है फिर इंकी जो रिडिस्ट्रिब्यूशन पॉलिसी वह बहुत ही स्ट्रॉंग है पबलिक इंफरस्ट्रक्ट्टर डवलपमेंट इंका बहुत अच्छा है और साथ इंडिया और साथ-कोरिया के बीचे बहुत सरे अग्रीमेंट हुए इसके बाद हम कमर्शियर और कल्चुर और टाइस की और आगे बढ़ रहा है तो एक हम एच्छी चीज़ देखने को मिलती है यहां पर बोला गया है आप मुझे कॉमेंट में बताइए कौन से यसे मारे डीसेट अग्रीमेंट हमें देखने को मिल जाते हैं दोनों के बीच में इसी के साथ अगर हमारा यह पूरा चैप्टर खताम होता है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपके चैप्टर की वीडियो फूरी देखें तो आप मोस्ट इपोर्टेंग क्वेशन जरूर देखेंगा इनसे बसने की चांसे बहुत जादा होती है पूरे प्रीवेंस